सो स्टूडेंट्स, यहाँ पे counselling के लिए रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया और यहाँ पे counselling की डेट अनाउंस की गई है, जिसके बारे में इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल आपके साथ शेयर करूँगा। तो वीडियो को एंड तक आप लोग ज़रूर देखिएगा।
8400400400, जी हाँ, इस व्हाट्सएप नंबर को आप लोग याद कर लीजिए, क्योंकि आपके मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के जो भी डाउट होंगे उन डाउट का इंस्टेंट Video Solution आपको प्रोवाइड किया जाएगा आपके व्हाट्सएप के द्वारा। आपको बस Doubtnut का ये नंबर 8400400400 को व्हाट्सएप पे ऐड करना है, जिसके बाद चैट सेक्शन को आप ओपन कीजिए और आपके जिस भी क्वेश्चन में डाउट है उस क्वेश्चन की photo खींचिए, क्वेश्चन को crop कीजिए और आप यहाँ पे send कर दीजिए। तुरंत 5 second में Video Solution मिलेगा for class six to twelfth, IIT, JEE, NEET, CBSE and other state board के स्टूडेंट्स के लिए। तो जी हाँ, आपको किस बात का वेट है, आप लोग 8400400400 नंबर को सेव कीजिए और अपने सारे डाउट को आउट कीजिए। Link in description.
So students, यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म रजिस्ट्रेशन जो है वो Guru Gobind Singh university I P U dot A C dot in plus university के द्वारा नोटिस रिलीज़ किया जा चुका है। सिक्स ऑफ द दिसंबर को यहाँ पे रजिस्ट्रेशन स्टार्ट आज से आपके सेवेंथ ऑफ द दिसंबर से आपके रजिस्ट्रेशन जो है वो यहाँ पे स्टार्ट होंगे। चार कोर्सेज के लिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन होने, जैसे कि मैंने आपको बताया था M B B S, B M S, B H M S and B S C nursing, जिसमें बी एस सी नर्सिंग में केवल ओनली अनमेरिड फीमेल्स कैंडिडेट जो है वो इसके लिए एलिजिबल होंगी। आपको बता दें क्लियरली कि यहाँ पे जो एडमिशन होगा वो चारों कोर्सेज में यहाँ पे NEET ऑल इंडिया रैंक के बेसिस पे होगा और NEET की मेडलिस्ट के बेसिस पे होगा। रजिस्ट्रेशन आपके सेवन्थ ऑफ द दिसंबर से टू पी एम से स्टार्ट हो जाएंगे। रजिस्ट्रेशन के लिए ऑफिशियल वेबसाइट I P U admission dot N I C dot in है, जिसकी पूरी डिटेल्स और लिंक मैंने नीचे आपको अपने आर्टिकल पब्लिश हमारी वेबसाइट पर पब्लिश आर्टिकल की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन दी है, जहाँ पर आपको ये लिंक मिल जाएगी। यहाँ पे दो कैटेगरी स्टूडेंट्स की यहाँ पे बनाई हुई है। पहले कैंडिडेट्स वो जिन्होंने इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी गुरु, गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी का जो G G S I P U का फॉर्म है, जिसकी नॉन रिफंडेबल फीस 1200 है, अगर उन्होंने ये आप लोगों ने ये फॉर्म फिल किया है तो आपको केवल और केवल NEET की counselling के लिए नॉन रिफंडेबल थाउजेंड रुपीज़ और पे करने होंगे और आपका रजिस्ट्रेशन की जो डेट है वो सेवन से लेके फोर्टीन ऑफ द दिसंबर तक यहाँ पे होगी। लेकिन ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने ये फॉर्म फिल नहीं किया है उनको अब यहाँ पे पहले ये G G S I P U का फॉर्म फिल करना पड़ेगा, उसके बाद यहाँ पे आपको counselling के लिए नॉन रिफंडेबल थाउजेंड रुपीज़ पे करने होंगे और आपकी भी डेट यहाँ पे सेवन दिसंबर से लेके फोर्टीन ऑफ द दिसंबर तक यहाँ पे है। बता दें यहाँ पे कि आपको अगर इसमें कोई भी डिटेल्स है कि जो शेड्यूल होगा चॉइस फिलिंग का, सीट अलॉटमेंट का, वो आपका जो आगे का टाइम होगा उस टाइम पीरियड में आपका यहाँ पर रिलीज़ कर दिया जाएगा। फिलहाल यहाँ पे counselling के रिगार्डिंग ही शेड्यूल जो है वो अभी तक रिलीज़ यहाँ पे किया गया है। अगर आपको फर्दर कोई और भी डाउट है तो यूनिवर्सिटी का जो एडमिशन वाउचर है उसमें आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात करें कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, तो आपको डॉक्यूमेंट जो है वो यहाँ पे अपलोड करनी होगी। जिन्होंने पहले से अपलोड नहीं कर रखी हैं अब वो लोग डॉक्यूमेंट अपलोड करें। अगर आपने डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं किए हैं तो आप लोगों को डॉक्यूमेंट अपलोड यहाँ पे कर सकते हैं। और यहाँ पे टाइम पीरियड भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए एट से सिक्सटीन दिसंबर तक आपको दिया हुआ है।
ओके, अब यहाँ पे बात करते हैं कि इंपॉर्टेंट जो आप लोगों के मन में डाउट होगा कि कौन-कौन से कैंडिडेट्स यहाँ पे जो हैं वो एलिजिबल होंगे। जैसे कि एमबीबीएस के लिए इन्होंने लिख रखा है कॉलेज वाइज, जैसे कि सबसे पहले north DMC college, medical college and Hindu Rao medical जो हॉस्पिटल है, अगर उसमें बात करें तो केवल और केवल यहाँ पे वही कैंडिडेट्स हैं वो दिल्ली की 85% स्टेट कोटा सीट्स के लिए केवल वही कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने अपना एलेवेंथ एंड ट्वेल्थ यहाँ पे किसी भी स्कूल से किया है जो कि एनसीटी में दिल्ली में लोकेटेड है। दूसरा Baba Saheb Ambedkar medical college and hospital sector 6, इसकी बात करें तो यहाँ पे भी सेम वही चीज़ है कि जिन्होंने अपनी इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ यहाँ पे किसी भी स्कूल से कर रखी है जो एनसीटी दिल्ली में लोकेटेड है। नेक्स्ट है आपका army college of medical science, अगर आप देख सकते हैं admission to be 100% sanction intake. अब यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि जो इसमें जो आपका एडमिशन है वो एलिजिबल है उन आर्मी पर्सन के लिए, इन सब के लिए। तो आप लोग इस चीज़ का अपने हिसाब से क्राइटेरिया देख सकते हैं। अगर आप इस चीज़ में अगर आप यहाँ पे एलिजिबल हैं तो आप इसकी counselling भी यहाँ पे करा सकते हैं। बता दें कि यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन है वो आपके लिए मैंडेटरी होंगे। किसी भी कॉलेज की counselling आपको करानी है तो आपको रजिस्ट्रेशन जो है वो यहाँ पे ऑनलाइन counselling के लिए मैंडेटरी है। अगर आप लोग रजिस्ट्रेशन नहीं करेंगे तो ये आपके लिए एलिजिबिलिटी नहीं मानी जाएगी। सेम है B A B M S college के लिए। बी एम एस के लिए यहाँ पे केवल एक चीज़ चेंज की गई है, यहाँ पे ट्वेल्थ क्लास आपको यहाँ पे किसी भी स्कूल से करनी है, यहाँ पे एलेवेंथ क्लास का नहीं हुआ है। ट्वेल्थ क्लास आपको जो एन सी टी में लोकेटेड कोई भी कॉलेज स्कूल हो वहाँ से आपको करनी है। सेम आपका बी एच एम एस के लिए है। बी एस सी नर्सिंग के लिए फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे बी एस सी नर्सिंग के लिए जो चार मेडिक चार कॉलेजेस के नाम यहाँ पे दिए गए हैं उनको आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब बात करें कि जो स्टूडेंट्स क्लेमिंग कर रहे हैं रिजर्वेशन के लिए, तो रिजर्वेशन अगर आप क्लेम कर रहे हैं तो उनके लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट दिया गया है कि आपको सबसे पहले should be Indian, overseas Indian, Nepal citizen, non residents of the Indian and foreign nationals are not eligible. Should be Indian and overseas Indian या फिर आपको नेपाल सिटीजन, केवल इतना ही यहाँ पे। अगर आप यहाँ पे नॉन रेसिडेंट ऑफ इंडियन होते हैं तो आप एलिजिबल नहीं है। ठीक है, मेडिकली फिट आपको होना चाहिए। आपका जो एडमिशन है वो उसमें किसी भी प्रोविजनल एडमिशन जो भी आप कोर्सेस हैं उसमें आप होना नहीं चाहिए। जैसे नहीं है कि आपको कंपार्टमेंट है या फिर आप सप्लीमेंट्री दे रहे हैं या फिर आप ये सब दे रहे हैं, तो आपका बिल्कुल रिजल्ट किसी चीज़ का अवेटेड आपका नहीं होना चाहिए। बात करें लास्ट स्टेप आप लोगों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, जिसमें से आप में से स्टूडेंट्स पूछ रहे होंगे कि यहाँ पे सबसे एक चीज़ यहाँ पे इन्होंने मेंशन की हुई है, आप इस पैराग्राफ को यहाँ पे ध्यान से देखें तो यहाँ पे candidate claiming the seat in the Delhi region have passed the qualifying examination from any school or college located in Delhi. In case of MBBS 11th and 12th both should be from the Delhi. और ये चीज़ यहाँ पे इन्होंने क्लियरली मेंशन की है। तो जो लोग पूछ रहे होंगे कि आउटसाइड कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं या फिर नहीं है, तो उनके लिए यहाँ पे ये चीज़ क्लियरली मेंशन कर रखी है। अब आप अपनी एलिजिबिलिटी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। फाइनली तो आपके स्टेप की बात करें counselling में, तो counselling में सबसे पहले आपने अगर जी जी एस आई पी यू पर रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसमें आपको बेसिक सी डिटेल्स देनी है।
उसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद फिर से आपको जो NEET के रजिस्ट्रेशन होंगे वो करने होंगे और उसके बाद सक्सेसफुल लॉगिन के बाद आप होम पेज पे जाएंगे और जितने भी आपके एप्लीकेशन फॉर्म सबमिशन है, फिर उसके बाद आपको अपलोड इमेज, अपलोड डॉक्यूमेंट और रजिस्ट्रेशन फ़ीस जो है पे करनी यहाँ पे होगी। अब बात करें कि आपका जो multiple application, multi step in the application है, जिसके बाद आपको यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स वगैरह जो क्वालिफाइंग कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है ये भी डॉक्यूमेंट फिर से वही, फिर आपके पास रजिस्ट्रेशन फ़ीस और ये आपकी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। तो आप इन चीज़ों को एक बार देख सकते हैं और अपने हिसाब से आप एलिजिबल हैं तो आप यहाँ पे counselling कंडक्ट अपनी करा सकते हैं। और इसके बाद जो भी इसके दौरान अपडेट आएंगे वो अपडेट हम आपको देते रहेंगे। Thank you.